राइपुर के प्रदेश कार्याले में आमाद्मी पार्टी ने प्रेस कॉन्फरेंस कर हस्देव में करफ्रहे जंगलों को लेकर राजे सरकार पर हमला बोला है प्रदेश प्रवक्ता सूरज उपाध्याय ने कहा है कि साय सरकार बनने के चार दिन की भीतर ही हस्देव के जंगलों में पेड़ों की कटाई शुरू हो गई है जिससे वहां के स्थानी लोग परिशान हैं आमाद्मी पार्टी ने मांग करते हुए कहा है कि जंगल के प्रभावित कामों के नेताओं को फुलिस जबरन उठा कर ले जा रही है उन सभी नेताओं को रिखा किया जाए और आदिवासियों के जल जंगल और जमीन को बचाया जाए महीं आमाद्मी पार्टी ने आंदोलन की भी चेताब नी दी है जो लेता खड़े उनको पुलिस जबरन उठाके ले गई है इसको लेके आमाद्मी पार्टी अप्रेस्वाब्ता कर लिए उन लोगों को रिखा किया जाए और आदिवासियों की जल जमीन को बचाने का काम करें ना कि उनको उजाड़ने का भद्यों के जंग